नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। G20, G20 का हासिल और सबसे बड़ी उपलब्धि कि किस तरह से तमाम देश इतने संकट के दौर में भी पहुंचे एक सहमति की तरफ, एक स्टेटमेंट जारी हुआ, Delhi declaration हासिल हुआ। आइए इस पे हम चर्चा करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज पड़ताल दुनिया भर की में हम चर्चा करेंगे सबसे पहले G20 पर। भारत ने और पूरी दुनिया ने देखा कि एक सफल आयोजन G20 का हुआ, भव्य दिव्य आयोजन। और शुरू से लेकर इससे पहले भी हमने चर्चा की थी कि हासिल क्या होता है, क्या समझौते होते हैं। तो अगर मैं संक्षेप में आपसे जानना चाहूं कि हासिल क्या हुआ, और उस बीच मैं ये भी बताना चाहूंगी दर्शकों को कि ये खास मैप है जो हमने तैयार किया है, ये बता रहा है कि G20 के कौन से देश हैं, और साथ ही में इस बार African union को भी शामिल किया गया है, African union को भी, तो वह देश भी पीले में है जो शामिल हुए हैं। तो संक्षेप में दर्शकों को यह बताइए कि आपकी नजर में इस G20 का हासिल क्या?
देखिए, G20 का मकसद हमने पहले भी चर्चा किया है, होता है इकोनॉमिक इश्यूज पे क्या रवैया होगा, और जो क्राइसिस अगर कोई है दुनिया में, इकोनॉमिक क्राइसिस, ट्रेड रिलेटेड कोई चीज़ें हैं, तो प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए इसको हल किया जा सकता है। और G20 का शुरुआत हुआ था 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस से, जब जी सेवन के लगा था कि हम अपने तरफ से इसको हल नहीं कर पाएंगे और देशों को भी मदद चाहिए, तो इससे G20 की शुरुआत होता है।
जी।
पहली बार जो एक यूनिफाइड स्टेटमेंट अंडरस्टैंडिंग जो है G20 की बैठक की, बाली में नहीं हो पाया था, क्योंकि Ukraine को लेके जो विवाद था उसमें रूस और चाइना सहमत नहीं था, जो दूसरे देशों को फॉर्मुलेशन था और ख़ास तौर से जो यूरोपियन यूनियन अमेरिका पुश कर रहा था कि you directly रूस को निशाने पे लिया जाए।
जी। निशाने पे लिया जाए, जिम्मेदार बताया जाए।
इस बार जो है, जो स्टेटमेंट है वो शब्द नहीं है, रूस को उस तरह से निशाने में नहीं लिया गया है, और इसकी एवज में अमेरिका, यूरोपियन यूनियन कह रहा है, पर दूसरे जगहों पे जो कहा जाता है उससे हमें हमें लगता है कि रूस का एक हिसाब से कटघरे में खड़ा कर सकते हैं हम।
जी।
पर हकीकत तो है जो यूरोपियन अमेरिका प्रेस भी कह रहा है कि इन्होंने एक स्टेप बैक किया है।
जी।
तो एक हिसाब से भारतवर्ष की जो अगुवाई रही है, भारत की जो अगुवाई रही है, India की जो अगुवाई रही है यहाँ पे, ये सफल है कि एक यूनिफाइड स्टेटमेंट निकला है। तो ये
जी, जिसे और तकरीबन दोनों ही पक्ष, रूस ने भी बाद में बताया, उनके जो प्रतिनिधि यहाँ आए हुए थे उन्होंने भी कहा कि उनके पक्ष में है। अमेरिका और नेटो देश के जो प्रतिनिधि थे उनको भी लगा कि उनकी भी बात हो गई है, तो दोनों ही तरह से अपने अपने ढंग से लोग जस्टिफाई कर रहे हैं।
हाँ, पर ज़ेलेंस्की का जो स्टेटमेंट था, क्रिटिसाइज करते हुए स्टेटमेंट को कि समर्थन नहीं किया आपने, जंग को एक हिसाब से एक छूट दे दी, तो उससे साफ है कि वह वेस्टर्न देशों की इससे नाराज़गी थी।
जी। हम्म।
रिलक्टेंटली इन्होंने मानने मान लेने के लिए अल्टीमेटली तैयार हुआ। इसका दो वजह हो सकता है। एक तो वजह यह है कि India को नाराज़ नहीं करना है और India की जो एक भव्य, आपने कहा, एक भव्य आयोजन है, उसमें जो है पानी नहीं फेंकना है, तो इसीलिए ये अगर एक ऐसे जगह पे पहुंचता जो एक क्या कहेंगे एक डेड डेड लॉक हो जाता, तो तो इस इस पे सब पर उसका असर पड़ता।
हम्म। डेड एंड हो जाता है। हाँ हाँ हाँ। और हमारे चार हजार करोड़ से अधिक रुपए खर्च भी हुए थे।
और हाँ, एक हज़ार चार हज़ार उसकी अलग चर्चा करेंगे बाद में, पर G20 का अहमियत काफ़ी कमज़ोर हो जाता दुनिया में, और इसीलिए उसकी छवि ख़राब करना इसके लिए इस वक्त किसी के हित में नहीं है, ये लगता है।
जी।
दूसरी बात जो है कि ये भी साफ है कि जंग अच्छी दिशा में नहीं जा रही है। वेस्टर्न पावर्स के मुताबिक नेटो जो इतना आर्म्स एमुनेशन दिया, पैसा दिया, यूरोपियन यूनियन, अमेरिका, बहुत सारे अरबों डॉलर की उन्होंने मदद की, तो इससे लग रहा है कि जिस तरह जंग जा रहा है तो बीच बचाव करने के लिए कुछ देशों की ज़रूरत है।
जी।
तीसरी बात भी देखी जाए कि अब दुनिया के भारसाम्य, इक्विलिब्रियम जो है, इस तस्वीर से आप देख सकते हैं कि उन देशों की तरफ जा रहा है जो कि दुनिया में जिसको एक ज़माने में नॉन अलाइंड कहते थे, इसके बाद जी सेवेंटी सेवन देशों देश कहते थे, पर इस वक्त ये छवि भी साफ कर रही है कि ये दुनिया बदल रही है, ग्लोबल साउथ का भाव भार सम क्या कहेंगे भार बढ़ रहा है।
जी। ग्लोबल साउथ हो रहा है। जी।
और ख़ास तौर से ये भी सोचिए, हमने सैंक्शंस की मैप भी पहले दिखाए हैं, ग्लोबल साउथ ने सैंक्शंस रूस पे नहीं किया है,
जी। हम्म, सारे दबाव के बावजूद।
सारे दबाव के बावजूद कंडेम किया यूनाइटेड नेशंस पे बहुत सारे मुल्क की जंग इस तरह से नहीं छेड़ना चाहिए था रूस को, पर उनको फाइनेंशियल सैंक्शंस से उनका कोई ताल्लुक नहीं रहा, उसका विरोध किया।
जी।
और अभी भी देख सकते हैं ये आ, क्या कहेंगे ज़्यादातर दुनिया की देशों की ये रवैया अभी है जिसपे भारत भी शामिल है।
जी।
तो ये जो एक नॉन अलाइन नहीं, इसको जयशंकर जी तो इसको मल्टीपल अलाइनमेंट कहते हैं, तो बहुत सारे देश इस मल्टीपल अलाइनमेंट्स के रास्ते में चलने के लिए इस वक्त तैयार है।
मल्टीपल अलाइनमेंट कह रहे हैं। हम्म।
तो G20 के अंदर यूरोप और अमेरिका का जो भार था पहले, वो भार इस वक्त नहीं है।
जी।
और यह चीज़ जो है दुनिया में इसका संकेत संकेत देता है कि शायद राजनीतिक तौर पे, इकोनॉमिक तौर पे दुनिया सिर्फ बदल ही नहीं रहा है, पर पुराने कॉलोनियल पावर्स, जिसको हम सेटलर कॉलोनियल पावर्स कहते, उनकी भार दुनिया में घट रहा है।
जी। जी। जी, और इसी क्रम में जैसा कि हमने दिखाया भी अपने नक्शे में कि African union जो है, African union जो है, उसे भी सदस्य के तौर पे पहली बार हुआ है स्थापना के बाद से G20 का कि उसका एक्सपेंशन हुआ और इतने बड़े पैमाने पर African union को इसमें शामिल किया गया। और बहुत दिलचस्प है ये पूरा का पूरा देखना, क्योंकि इसकी शुरुआत African union की लीबिया में गद्दाफी के समय से हुई है। African union को शामिल करने से कितना असर पड़ेगा और बहुत दबाव भी था क्या, क्योंकि भारत ने इसमें पहल ली थी कि इसको सदस्य होना चाहिए, जब यूरोपियन यूनियन और African union दोनों को इक्वेट करने की, दोनों को बराबर रखने की भी कोशिश की गई इस बार।
देखिए, अगर पिछला सेंचुरी 1950s के बाद कह सकते हैं एशिया का था, जिसका अभी भी चल रहा है, चीन, India, इन दोनों की इकोनॉमी दुनिया में पहले पांच इकोनॉमीज में पहुंच गया है। अगर पीपीपी टर्म से देखें, हिंदुस्तान भारतवर्ष तीसरे स्थान पे है, चीन पहला स्थान पे है।
जी।
यूरोपियन यूनियन धीरे धीरे पीछे जा रहा है, ये तो साफ है। अफ्रीका की बारी इस वक्त आ रही है, साफ है, क्योंकि यहाँ पर आपके मिनरल रिच पूरा इलाका है, दुनिया के बहुत सारे मिनरल्स इसी इलाके से आते हैं, और जिस तरह से बंटवारा करके रखा गया था, जिसके ज़रिए आज भी यहाँ पर फ्रांस का दबदबा है, अमेरिका का दबदबा है, बेसेस है, बहुत सारे बेसेस अमेरिका और फ्रांस की अफ्रीका में है, वो धीरे धीरे वो चित्र बदल रहा है। हम निजर के बारे में बातचीत करते ही रहे हैं।
जी। जो अफ्रीकी देश जो बाहर आना, फ्रैंकोफोन, फ्रांस के प्रभुत्व से बाहर आने की जो कोशिश है।
फ्रैंकोफोन फ्रैंकोफोन अफ्रीका में जो बदलाव जो हो रहा है, तो मेरे ख्याल से वेस्ट एशिया इस वक्त प्ले में है, जिसे कहते हैं। अब देख ही रहे हैं सऊदी अरेबिया, ईरान, इन सब के बीच में समझौता हो रहा है, तो इस इलाका प्ले में है और भविष्य में अफ्रीका ज़रूर प्ले में होगा और दुनिया के मानचित्र में अफ्रीका के महत्व बढ़ने वाला है।
हम्म। हम्म।
मुझे लगता है इसका इंगित यही है इसका।
जी, एक और जो बहुत अहम चीज़ जिस पे बहुत चर्चा है, चर्चा कितनी सॉलिड है कितनी नहीं हुई है ये अलग बात है, लेकिन ये चर्चा G20 से बहुत निकला कि ये एक अलग सा रूट बन रहा है India Middle East Europe economic corridor करके, जिसका एक नक्शा जो प्रचलित अभी पब्लिक डोमेन में है, जिसको हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं दर्शकों के साथ, कि वो वहाँ से मुंबई से शुरू होता है, इधर यूएई, सऊदी होते हुए इजराइल भी है इसमें, और फिर इधर से होते हुए जर्मनी तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये जो कॉरिडोर है, इस कॉरिडोर को लेकर भी बहुत सघन चर्चा है और बताया जा रहा है कि इसके जरिए हमने जवाब दिया है या G20 ने जवाब दिया है चीन के बेल्ट रूट इनिशिएटिव को। तो और ये दूसरा एक नक्शा है। तो ये जो पूरी पहल है ये कॉरिडोर की, ये कितनी फिजिबल है?
मैं इस पे थोड़ा सा चीज़ों को दिखाना चाहूँगा कि बेल्ट रोड इनिशिएटिव इस वक्त एक स्तर पे जाके अटक गया है, क्योंकि चीन, रूस, सेंट्रल एशिया, ईरान तक वो बेल्ट रोड इनिशिएटिव के तहत आ चुका है।
जी,
सऊदी अरेबिया भी शायद बेल्ट रोड इनिशिएटिव में आ जाएगा, क्योंकि तेल को लेकर उसमें पाइपलाइंस वगैरह जो बन रहे हैं, शायद सऊदी अरेबिया भी उस पर शिरकत कर सकता है, क्योंकि अब चीन की मार्केट सीधा सऊदी से घूम के जाने की जरूरत नहीं पड़ेगा, डायरेक्टली जा सकते हैं पाइपलाइंस के जरिए।
सड़क से सड़क से जाएगी, हम्म हम्म
तो ये एक एक अलग चित्र है, पर भारतवर्ष इस पर शामिल नहीं है बेल्ट रोड इनिशिएटिव में। यूरोपियन यूनियन उसका बाहर आ गया है और Ukraine के युद्ध के बाद रूस, चीन और वेस्ट वेस्टर्न यूरोप के बीच में संबंध जो है वो धीरे धीरे अलग होने के दिखाई पड़ रहा है।
हम्म काफी खटाई में पड़ रहे हैं।
हाँ, और वो अलग हो रहा है इकोनॉमिकली, ट्रेड से लेकर, क्योंकि सैंक्शंस का गिरफ्त में रूस और चीन इस वक्त है अमेरिका की तरफ से, यूरोपियन यूनियन की तरफ से। हालांकि चीन पर इस तरह के सैंक्शंस शिप्स के अलावा यूरोपियन यूनियन की तरफ से नहीं है अभी तक।
किसी और चीज पे नहीं है। जी
तो सवाल ये है कि रूस के तरफ से हिंदुस्तान की मार्केट, भारत के मार्केट की इंटरेस्ट है, हमारे भी इंटरेस्ट है वहाँ से चीज़ों आन आए जाए, तो उसका रूट की एक पहले यहाँ प्रपोजल है, कहाँ तक कारगर होगा देखना पड़ेगा, जिसको कहते हैं NSTC corridor, north south जो, हाँ नॉर्थ नॉर्थ साउथ जो है ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर, वो रेल और समुंदर कैस्पियन सी और इंडियन ओशन से भी आएगा, पर ईरान और Russia इसका मूल जो है वो रेल कॉरिडोर्स है।
जी। जी। हम्म कॉरिडोर, ये लाल रंग में, लाल रंग में जो दिखाई दे रहा है, जी।
तो यहाँ तक आने की बात चल रही है। तो अब देख सकते हैं ईरान से चबाहर से मुंबई तक हो सकता और भी जगहों पर जाए, पर ये जो है अभी तक ये ईरान और मुंबई के बीच में अभी भी जहाज का लिंक डिपेंड करता है चाबहार पोर्ट का डेवलपमेंट, जिस पे India प्रतिश्रुति दिया है, आश्वासन दिया है कि हम इसको बनाएंगे, पर अभी तक उस हिसाब से बन नहीं पाया है क्योंकि अमेरिका ईरान के बीच में संबंध संबंध सुधरे नहीं है, इसीलिए अभी भी फाइनेंशियल सैंक्शंस है।
जी। हम्म। चाहता नहीं है। हम्म।
तो भारतवर्ष के लिए, भारत के लिए ईरान के साथ फाइनेंशियल रिलेशनशिप्स कायम करना इतना आसान नहीं है।
जी।
तो ये एक प्रॉब्लम है, पर ईरान और अमेरिका के बीच में बातचीत हो रही थी, वो शायद हल हो जाए।
मैं थोड़ा बहुत चाहूंगी, हाँ, ये जीसीसी क्या है?
दूसरी, हाँ, उसमें मैं आ रहा हूँ। और एक चीज़ देखिए कि ये जो कनेक्शंस है ये सुएज कनाल से होते हुए हमारा वैसे भी मेडिटेरेनियन मेडिटेरेनियन समुद्र के बीच से यहाँ तक सामुद्रिक लिंक है, क्योंकि सुएज कनाल में आप जानते हैं कि सामुद्रिक जहाजें भी चलते हैं, तो इसीलिए ये एक बरकरार रूट है, ये और एक रूट बन रहा है बन रहा है और ये तीसरी रूट की बात हुई है जो कह रहे हैं कि यूरोप को India से जोड़ेंगे साउथ इसका वेस्ट एशिया के बीच में होते हुए, जो इसमें यहाँ मिडल ईस्ट के कम्युनिके हमने जो देखे हैं लगातार इसको मिडल ईस्ट कह रहे हैं, यूरोपीय दृष्टिकोण है, क्योंकि एशिया में हम इसको वेस्ट एशिया कहते हैं, हमारे लिए ईस्ट नहीं है, हमारे लिए तो ईस्ट इधर पड़ता है, ठीक है ना।
जी। हम्म। जी। ये चल रहा है अभी। हम्म। जी। जी। हम्म। जी। जी।
तो एक कहेंगे कॉलोनियल दृष्टिकोण है जब इसको मिडल ईस्ट कहेंगे आप।
और अभी तक व्हाइट हाउस से ही इस बारे में जो प्रेस रिलीज या बाकी सारी जानकारियां हैं उनके द्वारा पब्लिक डोमेन में आई हैं।
हाँ, अनाउंसमेंट्स हुए हैं इस Economic Corridor की, और उसका स्वरूप का मैप जो है वो भी कोई ऑफिशियल मैप नहीं है, लोग बना रहे हैं बातचीत से।
हम्म।
अमेरिका ने एक खास शब्द इस्तेमाल किया है जिसपे उन्होंने बोला है हाइफा पोर्ट जो है इसमें शामिल करेंगे इसराइल में।
जी।
अभी भी इसराइल और सऊदी अरेबिया और कतर के साथ, कतर के बीच में संबंध नहीं है, तो इसीलिए ये कॉरिडोर सऊदी अरेबिया क्या इसराइल से आएगा, ये अभी मेरे दिमाग में एक प्रश्न चिन्ह है, देखना पड़ेगा क्या होता है।
नहीं। हम्म। उन्होंने साठ दिन दिए हैं कि साठ दिन में एक और बैठक करेंगे।
बैठक करेंगे, पर सऊदी अभी तक एब्राहम एकॉर्ड जिसे कहते हैं उस पर आने के लिए तैयार नहीं है, तो ये देखना पड़ेगा क्या होगा।
जी। हम्म।
पर सवाल यह है कि एग्जिस्टिंग ऑलरेडी हमारे पास रूट है, तो इसके जगह पर एक नया रूट बनेगा जिसमें एक पुराना चीज भी शामिल किया है जिसको जीसीसी रेलवे लाइन, जिसका 2009 या 7 से उसकी बातचीत चल रही है, संबंध बने, आपस में झगड़े हुए थे कतर और इसके बीच में, सऊदी अरेबिया के बीच में, अब संबंध काफ़ी सुधरे हैं।
जी। जी। जी।
तो धीरे धीरे इस रेलवे लाइन की एक जो है पहले की परिकल्पना थी और अभी भी इस पर शायद बातचीत करके हल निकल रहा है, तो ये तो बनेगी।
जी। तो इस रास्ते में कई नक्शे हैं हमारे पास।
पर इससे पर इससे इस रूट की जो यूरोप को India से लिंक करेंगे मिडिल ईस्ट के ज़रिए जो कह रहे हैं, इसका कहाँ तक फिजिबिलिटी है, ख़ास तौर से इसराइल।
जी।
अब जानते हैं इसराइल इस वक्त किस स्थिति में है और अरब देशों के साथ उसकी क्या रिश्ता है, पैलेस्टीन को लेके, फ़िलिस्तीनियों को लेके, अब इसको तो हम लगातार चर्चा भी कर चुके हैं।
जी। लगातार, हाँ। जी।
तो इसीलिए इसका वीक पॉइंट जो है ये है, यूरोप को मिडिल ईस्ट से लिंक करना इसराइल के ज़रिए।
और ये खास तौर से ये ज़रूर अहम है क्योंकि ये अडानी जी के पास है, इसका हाइफा पोर्ट जो है
हाइफा पोर्ट जो है इस वक्त अदानी का पोर्ट, अदानी पोर्ट्स का जो पोर्टफोलियो है उसमें उसमें शामिल है।
उसमें शामिल है ये। जी।
पर आसान नहीं है क्योंकि ये इशू वेस्ट एशिया में आसानी से हल नहीं होगा।
हम्म। तो ये ये क्या चीन को, चीन के बेल्ट रोड इनिशिएटिव को एक चैलेंज देने वाला है, क्योंकि लगातार इसके बारे में मीडिया में चर्चा इसी तरह से है।
देखिए, बेल्ट रोड इनिशिएटिव तो इस इलाके को लेके है।
आ, क्योंकि ये जब कॉरिडोर की बात हुई तो इटली आ, की जो प्रधानमंत्री हैं उन्होंने कहा कि वो बेल्ट रोड इनिशिएटिव से बाहर आ जाएंगी।
हाँ, यूरोप में तो कहा कि Ukraine के युद्ध के बाद बेल्ट रोड यूरोप तक नहीं पहुंचेगा। इस वक्त ये रवैया यूरोप के तौर से है, पर इसको सेंट्रल एशिया, चीन, रूस और इसको वेस्ट एशिया से जोड़ने के, ईरान से नहीं, सऊदी अरेबिया भी इस पर शामिल है।
जी। ईरान में भी है, हाँ जी।
आप जानते ही हैं कि उनके साथ चीन के संबंध सुधर गए काफ़ी।
जी।
तो ये जो इलाका है ये तो चीन, रूस, सेंट्रल एशिया, वेस्ट एशिया को जोड़ेगा।
हम्म। जी। यानी हमें लगातार इस पे निगाह बनाए रखनी पड़ेगी कि यह कॉरिडोर 60 दिन में या एक साल में क्या रंग रूप लेता है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, G20 बना आर्थिक साझेदारी के लिए और देखिए कि यहां से जो कॉरिडोर की बात हुई है वह भी आर्थिक साझेदारी की तरफ बढ़ा हुआ कदम है। हालांकि ये अलग बात है कि मीडिया में इसे लगातार चीन और चीन का जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है उससे तुलना करके परोसा जा रहा है, समझाया जा रहा है, जबकि हकीकत यह है कि इस तरह के जो कॉरिडोर हैं इनकी बनने और जमीन पर उतरने में सालों साल लगते हैं। यह रणनीतियां किस तरह से भारत को और भारत के इर्द गिर्द की राजनीति को प्रभावित करेंगे, इस पर हमारे साथ नजर बनाए रखिए। शुक्रिया।